Hello everyone, welcome to studyeverytime YouTube channel पर आपका स्वागत है। मैं आपके लिए hindi का full mock test, hindi के full mock test में 25 क्वेश्चन होंगे। इसमें से आपको 20 क्वेश्चन करने हैं। खुला चैलेंज है दोस्तों। इसमें कितने अभ्यर्थी सही कर पाते हैं और कितने अभ्यर्थी गलत, वो सभी हमें कमेंट बॉक्स के अंदर लिख करके बता सकते हैं। मैं एक सभी का कमेंट रीड करूंगा, कमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और आप वीडियो को पॉज करके भी हमें आंसर दे सकते हैं, कितने सही आ रहे हैं कितने गलत। तो दोस्तों चैनल पर अगर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब जरूर करके जुड़ जाएं और वीडियो को लाइक कर दें। और देखने के बाद जितने भी आपके स्टडी रिलेटेड ग्रुप हों सभी में शेयर कर दें, क्योंकि हम आपको ऐसे ही full mock test देते रहेंगे। Current affair, gk, reasoning, hindi सब कुछ हमारे चैनल के आपको बेहतर से बेहतर तैयारी कराई जाएगी। तो आज full mock test है hindi का, और भी आपको टेस्ट यहाँ पर आते रहेंगे। अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जुड़ जाएँ। तो पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, विनय पत्रिका के रचनाकार का नाम क्या है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी तुलसीदास विनय पत्रिका की रचनाकार का नाम है। जो भी क्वेश्चन अगर आपको आंसर आता हो उसका वीडियो पॉज करके बता सकते हैं कमेंट बॉक्स के अंदर, कितने सही जा रहे हैं वो भी आपको लिख करके बताना है। अगला क्वेश्चन, मानस का हंस लेखक का क्या नाम है? जयशंकर प्रसाद, प्रेमचंद, अमृतलाल नागर, महावीर प्रसाद द्विवेदी। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी अमृतलाल नागर। अगला क्वेश्चन, वनवास में कौन सा समास है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए वनवास, यानी वन के लिए वास। अगर इसका विग्रह करोगे तो इसमें तत्पुरुष समास, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, जिसका इंद्रियों से अनुमान ना हो सके उसे क्या कहते हैं? जितेंद्रिय, अतेंद्रिय, कालजयी, सर्वजयी। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी अतेंद्रिय। इसका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर है अतेंद्रिय। अगला क्वेश्चन, ऐसा रोग जिसका उपचार संभव ना हो, आरोगी, निरोगी, असाध्य, अतरोगी। इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, ऐसा रोग जिसका उपचार संभव ना हो के लिए एक शब्द होता है असाध्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसको माता पिता का आश्रय ना मिला हो, अनाथ, पराश्रित, निराश्रित, अंकिचन। तो इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, जिसको माता पिता का आश्रय ना मिला हो उसके लिए एक शब्द होता है अनाथ। अगला क्वेश्चन, चांदी का जूता मारना, जूते में चांदी रखकर मारना, रिश्वत देना, बहुत संपन्न होना, जूते में चांदी लगा होना। तो इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल सही है, चांदी का जूता मारना, किसी को रिश्वत देना। दोस्तों ये आने वाले कंप्यूटर एग्जाम में बहुत ही हेल्पफुल साबित होंगे, ये बार बार रिपीट होते हैं क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, कान का कच्चा होना, कम सुनना, सुनी बात पर विश्वास करना, दूसरे की बात ना मानना, कान का कमजोर होना। तो इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर बी। अगर दोस्तों आपको किसी प्रश्न का उत्तर मालूम हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना है, मैं सभी का कमेंट रीड करूंगा और कितने किसके सही जा रहे हैं वो भी हमें लिख करके बताना है। आज जन्म में कौन सा समास है? द्विगु समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, अव्ययीभाव समास। तो इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, अव्ययीभाव समास। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो आंख के समक्ष ना हो के लिए एक शब्द अनदेखा, परोक्ष, अप्रोच, अज्ञात। तो इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, परोक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, जगन्नाथ शब्द में संधि है, स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि। दोस्तों यहाँ पर विसर्ग संधि, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, जगत धननाथ, इसमें व्यंजन संधि है। इसका राइट उत्तर ऑप्शन नंबर बी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, जय पराजय में कौन सा समास है? द्वंद्व समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास। तो इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, द्वंद्व समास, जय पराजय। द्विगु समास वो होता है जिसमें गिनतियां होती हैं एक, दो, तीन, सात, पाँच। और कर्मधारय है जो क्या, इसमें जो विग्रह होता है उसमें कर्मधारय समास होता है। तत्पुरुष में कर्ता ने कर्म को कर्ता के द्वारा संप्रदान के लिए इसमें विभक्तियां होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है? सुबह, दोपहर, दिन, सांझ। तो दोस्तों इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, दिन। इसमें बिल्कुल राइट उत्तर है, ये स्त्रीलिंग शब्द नहीं है। अगला क्वेश्चन, बहती गंगा में हाथ धोना का सही अर्थ है अपना काम निकालना, पुण्य का कार्य करना, अवसर का लाभ उठाना, चतुर्वृत्ति से काम लेना। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, अवसर का लाभ उठाना। बहती गंगा में हाथ धोने का सही अर्थ होता है ऑप्शन नंबर सी, अवसर का लाभ उठाना। नेक्स्ट क्वेश्चन, अकाल पीड़ित में कौन सा समास है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, अकाल से पीड़ित। तो दोस्तों इसमें से की विभक्ति निकल रही है, अकाल से पीड़ित, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, तत्पुरुष समास। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में शब्दों में योग रूढ़ शब्द कौन सा है? उपचार, चक्रपाणि, पाठशाला, अभिव्यक्त। तो इसका राइट शब्द है, राइट उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, चक्रपाणि योग रूढ़ एक शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोधूम का तद्भव है। गोधूम का तद्भव है गेहूं, गोबर, गाय, गोधन। तो इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल सही है, गेहूं गोधूम का तद्भव। और गोधूम एक तत्सम शब्द है जो संस्कृत भाषा से लिए गए शब्द हैं, वो तत्सम सभी, और जो बोलचाल की भाषा में वो सभी हमारे तद्भव शब्द कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, तल्लीन शब्द में सही उपसर्ग का विच्छेद है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, तत्प्लस लीन, इसका सही जवाब होगा। तो दोस्तों जो कोई भी आपको क्वेश्चन कितने सही जा रहे हैं वो सभी लिखने हैं, और जो भी आपको क्वेश्चन मालूम हो हमें कमेंट बॉक्स के अंदर लिख के बता सकते हैं। शिव का कौन सा अर्थ नहीं है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में हमें लिख करके बताना है, ये आपके लिए क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कारक के भेद हैं पाँच, छः, सात, आठ। तो इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, कारक के आठ भेद होते हैं। अगला क्वेश्चन, सूरदास प्रेमचंद के किस उपन्यास का पात्र है? वरदान, गोदान, प्रतिज्ञा, रंगभूमि। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल राइट उत्तर है, सूरदास प्रेमचंद के रंगभूमि का पात्र है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ज्ञानपीठ पुरस्कार किससे संबंधित है? हिंदी भाषा से, तमिल भाषा से, संस्कृत भाषा से, सभी भारतीय भाषाओं में। तो इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, ज्ञानपीठ पुरस्कार सभी भारतीय भाषाओं में दिए जाते हैं। सभी 22 भाषाओं के अंदर दिए ज्ञानपीठ पुरस्कार वितरित किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, काव्य मीमांसा के रचनाकार का नाम है श्रीहर्ष, भास, राजशेखर, भारवि। तो इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, काव्य मीमांसा के रचनाकार राजशेखर। अदृश्य शत्रु के अर्थ के अनुरूप उपयुक्त मुहावरा है मीठी छुरी, पेट में दाढ़ी, मुंह में राम बगल में छुरी, आस्तीन का सांप। तो इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, आस्तीन का सांप। नेक्स्ट क्वेश्चन, तू डाल डाल में पात पात का अर्थ है आगे आगे दौड़ना, आगे पीछे दौड़ना, पेड़ पर चढ़कर खेलना, चालाकी का जवाब चालाकी से देना। तो इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर डी। तो दोस्तों कि इसमें कितने किसके सही हैं सभी अभ्यर्थी हमें कमेंट बॉक्स के अंदर लिख के बताना। अगर इसका स्कोर 20 के प्लस आ रहा है तो उसकी हिंदी की तैयारी काफ़ी अच्छी है। और चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना, सभी स्टडी ग्रुप में शेयर करना और आपको बेल आइकन की घंटी को दबाना मत भूलना, जिससे नेक्स्ट वीडियो का भी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। Thanks for watching.